नमस्कार सभी साथियों को। अपने Super 50 Academy का जो चैनल है उस पर अपनी जो live classes कंटिन्यू चलती हैं उसमें कल थोड़ा सा टेक्निकल इश्यू रहा था, नेटवर्क इश्यू के कारण कल की क्लास नहीं हो पाई थी, इसलिए कल की क्लास को आज वापस सुचारू स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बेसिक जानकारी अपन प्राप्त कर लेते हैं क्वेश्चन में, क्योंकि अभी अपना टॉपिक चल रहा था औसत, और औसत के टॉपिक को मैंने आगे बढ़ा दिया है। ये पार्ट टू आप बोल सकते हो, पार्ट टू आप इसे बोल सकते हो, क्योंकि पार्ट टू में अपन कुछ छोटी चर्चाएँ नहीं करेंगे, जो हमने बेसिक पढ़ लिया है उसको नहीं पढ़ेंगे। अब थोड़ा सा क्वेश्चन पे अपन टारगेट करेंगे। यदि मैं पार्ट की बात करूं, औसत को मैंने तीन पार्टों में डिवाइड किया था। कोई भी क्वेश्चन हो, कैसा भी क्वेश्चन हो, सिर्फ तीन चीजों पे डिपेंड करेगा। तीन चीजें होती कौन-कौन सी हैं? एक अपना औसत होता है, सेकंड नंबर यदि मैं बात करूं तो योग होता है, और एक चीज और बताना चाहूं, औसत, योग और संख्या। मतलब कह सकता हूं कि average, टोटल और सम की यदि मैं बात करूं, औसत निकालना हो कैसे निकालते हैं, योग निकालना हो कैसे निकालते हैं, संख्या निकालनी हो कैसे निकालते हैं, ये सारी चीजें हम पढ़ चुके हैं। अब अपन थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, तो आगे बढ़ने से पहले एक बार मैं कमेंट सेशन को देख लेता हूं। बेरोजगार छोरा बोल रहे हैं ध्रुव राठी को कौन कौन, भाई ये ऐसी बातें करने के लिए अपने को कमेंट वगैरह नहीं करने हैं, क्योंकि कौन किसको जानता है कौन नहीं जानता है ये बातें अपने कमेंट सेशन में नहीं होंगी, सिर्फ और सिर्फ यहाँ क्लास की बातें होंगी। टेक्निकल टीम से बोलकर मैं आपका <clears throat> मूव करवा दूंगा कमेंट, तो थोड़ा सा ध्यान रखें, सिर्फ क्लास की बातें करें। रोशन हेलो, बिल्कुल हेलो भाई, गुड इवनिंग सर। परत चौधरी बोल रहे हैं good evening. Dipendra Mandolia love you भाई Dipendra. Pinky good afternoon. Dipendra Mandolia good afternoon. Meera Sharma good afternoon. Mukesh Saini love you भाई। बिट्टू नटवाडिया राम राम। चलो <clears throat> अब अपन ध्यान देंगे टॉपिक पर। औसत की बात चल रही थी। औसत में तीन चीजें होती हैं जो ध्यान दें, औसत योग और संख्या इनकी चर्चा हम कर चुके हैं। थोड़ा सा अपन आगे बढ़ चुके थे और आगे बढ़ने के साथ साथ मैंने आपको कुछ ऐसे क्वेश्चन वगैरह में ऐसे टाइप बताए थे, जैसे मान लीजिए अपन कई बार क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला बेस से चलते हैं। अब फॉर्मूला बेस कोई गलत नहीं है, लेकिन गलत कब सिद्ध होता है? जब संख्याएं ज्यादा आ जाएं, मान बड़े आ जाएं, तब हमारे सामने दिक्कत पैदा होती है। तो उस दिक्कत को दूर करने के लिए मैंने एक मेथड यूज किया है जिसे अपन डेविएशन मेथड बोलते हैं। इस डेविएशन मेथड से हर क्वेश्चन बहुत इजीली होता है, एक जगह काम नहीं करता है, कॉन्सेप्ट हर जगह काम करता है। तो मैंने इसकी भी चर्चा क्वेश्चन में साथ साथ रख दी है। अब सबसे पहले तो मैं आपको एक क्वेश्चन, पहले जो अपने सीट के क्वेश्चन हैं जो मैंने आपके लिए कलेक्ट किए हैं, वो क्वेश्चन करने से पहले एक बार तो आपको कुछ क्वेश्चन वैसे ही बताता हूं, क्योंकि अपन जो टॉपिक करेंगे उससे पहले अपने को एक दो क्वेश्चन जरूर कंफर्म होना चाहिए कि इसका उत्तर कैसे होगा, कैसे हमें करना है। तो एक क्वेश्चन की तो मैं चर्चा करूंगा पहले। अंकित राजौरिया सर जी धोख, बिल्कुल भाई अंकित खुश रहो। बाबा फरारी, क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बेरोजगार चोरा सर आपके मैथ की क्लास लेने मैथ समझ आया, बहुत अच्छी बात है। अभी देखो इतना जरूर कहूंगा, जो भी स्टूडेंट पढ़ रहे हैं अभी अपन कंप्लीटली मैथ की मैं चर्चा नहीं कर रहा हूं, अभी सिर्फ और सिर्फ जिन बच्चों का हो चुका है उनके लिए कुछ रिवीजन की बातें रहेंगी, या फिर जो अभी पशु परिचर, अभी अपने संस्थान ने भी पशु परिचर का बैच चालू किया है, तो जिन बच्चों ने नहीं किया है वो भी जल्दी से जुड़ जाएं। और इसमें जो लेवल आता है मैं उन लेवल की चर्चा करूंगा कि शॉर्ट एंड स्वीट अपन कैसे क्वेश्चन को कर सकें, कैसे क्वेश्चन तक हमारी अप्रोच हो सके, तो उसकी चर्चा अभी हम करेंगे। तो आइए एक बार एक क्वेश्चन मैं आपकी स्क्रीन पे रखता हूं। एक क्वेश्चन के माध्यम से समझाता हूं आपको। छोटे मोटे क्वेश्चन आपने देख लिया था, एक मैंने एच डब्ल्यू का क्वेश्चन दिया था वो भी आपने कर लिया था। अब मैं थोड़ा सा लेवल बढ़ाऊंगा क्वेश्चन का। एक क्वेश्चन स्क्रीन पे रखता हूं, बारह संख्याओं का औसत बत्तीस है। चलो एक बार मैं गुणात्मक क्वेश्चन की चर्चा कर लेता हूं, क्योंकि अपन गुणात्मक क्वेश्चन भी पढ़ेंगे और अच्छा क्वेश्चन आता है यहां से। मान लो आपको यूं कहा गया बारह संख्याओं का औसत बारह संख्याओं का औसत बत्तीस है, यदि प्रत्येक संख्या में, यदि प्रत्येक संख्या में दो से गुणा कर दिया जाए, दो से गुणा कर दिया जाए तो नया औसत क्या होगा? नया औसत क्या होगा? बहुत आसान सा क्वेश्चन मैंने रखा है और <clears throat> क्वेश्चन इसीलिए रखा है कि आप आराम से बहुत इजी तरीके से समझ पाओ कि इस टाइप में, इस टॉपिक में जो अपने पार्ट ऑफ, मतलब यूँ कह सकता हूं कि गुणात्मक क्वेश्चन जिसमें मल्टीप्लिकेशन के क्वेश्चन आते हैं, तो उन क्वेश्चंस के लिए अपन कैसे सोल्व करेंगे। बारह संख्याओं का औसत बत्तीस है, यदि प्रत्येक संख्या में दो से गुणा किया जाता है तो नया औसत क्या होगा। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है और एक क्वेश्चन से ही आपको समझना है कि क्वेश्चन का उत्तर क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। एक क्वेश्चन मैं आपको कंप्लीट समझाऊंगा, ध्यान दीजिए। इससे पहले, क्वेश्चन से पहले और मैं थोड़ी सी बेसिक की चर्चा कर देता हूं आपके लिए। मान लीजिए अपने पास संख्या है दो, तीन, चार, पांच, चार संख्या हमें दे रखी है। यदि मैं ये कह दूं कि प्रत्येक संख्या में, देखो इसके लिए एक फॉर्मेट और बहुत आसान क्वेश्चन यहां से बनता है। संख्याएं हैं दो, तीन और चार। यदि ये कहूं प्रत्येक संख्या में दो जोड़ दिया जाए तो, और इनका औसत भी मैं आपको कुछ दे दूं, मान लीजिए एक बार तो मैं इसे सोल्व करके बताऊंगा आपको। यहां से ये कह रहा हूं कि चार संख्याएं हैं और चार संख्याओं की यदि मैं average की बात करूं तो देखो सात, मान लीजिए यहां से यूं कह दूं प्रत्येक संख्या में दो जोड़ रहा हूं। तरीका समझना एक बार क्वेश्चन का, फिर अपने क्वेश्चन पे आएंगे। चार संख्याएं हैं दो, तीन, चार, पांच है। यदि मैं इन सभी संख्याओं में प्लस दो कर दूं, सभी संख्याओं में प्लस दो कर दूं तो नया average क्या होगा। अब इस क्वेश्चन में देखो, पहले मैं दो प्लस कर रहा हूं, यहां से मेरे पास संख्या बनेगी चार, यहां से बनेगा अपना पांच, यहां से छह और यहां से सात, ये अपनी संख्याएं बन जाएंगी। मैंने कहा प्रत्येक संख्या में चार संख्याएं हैं दो, तीन, चार, पांच, प्रत्येक संख्या में दो जोड़ा जाता है तो नई संख्या बनेगी चार, पांच, छह और सात। अब अपन बात करते हैं average की।
ध्यान देना, average अपन कैसे निकालते हैं? average निकालने के लिए अपन करते हैं सम अपॉन नंबर, मतलब योग बटा संख्या करते हैं। यदि यहां से मैं योग देखना चाहूं तो योग कितना हो जाएगा? पांच चार नौ तीन बारह और दो चौदह। योग चौदह है, संख्या चार है। औसत निकालूंगा, औसत कितना आ जाएगा? चार तीन बारह, दो बच गए, फिर बीस में चार पांच बीस, अपन कह सकते हैं तीन पॉइंट पांच है। प्रथम चार संख्या दो तीन चार पांच है, उनका औसत तीन पॉइंट पांच है। हमें कहा प्रत्येक संख्या में दो जोड़ दिया जाए, नया औसत बनेगा चार पांच छह, सॉरी नई संख्या बनेगी चार पांच छह सात। अब अपन बात करेंगे इनके average की। देखिए average अपन कैसे निकालेंगे? average का फॉर्मूला वही होता है कि average बराबर सम ऑफ नंबर, ये कह सकते हैं कि योग बटा संख्या होता है। सबसे पहले इनका योग करूंगा, सात छह तेरह, तेरह और पांच अट्ठारह और चार बाईस। संख्या कितनी है? चार है, संख्या चार ही है, तो बाईस बटा चार करूंगा। अब देखो कैलकुलेशन करते हैं, चार का भाग मैंने लगाया इसमें, चार पांच बीस होता है, चार पांच बीस, बचा कितना? दो, फिर पॉइंट लेके जीरो लगाऊंगा, फिर पांच चार बीस, इसका मतलब कितना आ गया? पांच पॉइंट पांच। अब देखो एक तो स्टूडेंट ऐसे करता तो ये होता है बेसिक मेथड, हर क्वेश्चन में काम करता है। देखो बेसिक मेथड के लिए हमें क्या करना होगा, बेसिक मेथड हमें जैसे कहा वैसे करना होगा। पहली संख्या दो तीन चार पांच है, प्रत्येक संख्या में दो जोड़ूंगा, नई संख्या बनेगी चार पांच छह सात। हमें पूछा औसत बताइए, औसत बराबर होता है योग बटा संख्या, योग चौदह संख्या चार, औसत आया तीन पॉइंट पांच। नई संख्या बन चुकी है चार पांच छह सात, औसत की बात करते हैं तो योग बटा संख्या, योग करेंगे पांच चार नौ छह पंद्रह और सात बाईस, बाईस बटा चार करेंगे पांच पॉइंट पांच। अब अपना रिजल्ट आया है पांच पॉइंट पांच। अब मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि आपको ऐसे कोई भी क्वेश्चन नहीं करना है, इतनी लंबी चौड़ी प्रोसेस किसी को नहीं अपनानी है, एग्जाम क्रैक करनी है, शॉर्ट एंड स्वीट पे जाना आपको। देखिए सीधी सी बात है, कहीं भी किसी भी पर्सन में यदि आपको कुछ भी परिवर्तन करना चाहे, जैसे मान लीजिए आपको कहे जोड़ बाकी गुणा भाग, कुछ भी आपको कहे, मैं थोड़ा सा इधर बताऊंगा आपको क्वेश्चन में, किसी भी संख्या के साथ प्लस माइनस गुणा भाग करने के लिए कहा जाए, किसी भी संख्या के साथ प्लस माइनस गुणा भाग करने के लिए कहा जाए, तो अपने को ये जो परिवर्तन हम संक्रिया में कर रहे हैं, ये जो भी परिवर्तन हमें संख्या में करना है, आप डायरेक्ट से ये परिवर्तन किसमें कर दो, औसत में कर दो। जितना प्लस करना हो संख्या के लिए बोलेगा, आप डायरेक्ट औसत में कर दो, आपका उत्तर आ जाएगा। प्रूफ करने के लिए ध्यान दीजिए, पहले औसत तीन पॉइंट पांच था, मैंने कहा प्रत्येक संख्या में दो जोड़ना है, देखो प्रत्येक में दो जोड़ूँगा, अब प्रत्येक में दो जोड़ूँगा कितना लंबा क्वेश्चन मुझे करना होगा। इससे बड़ी आप क्या करो, 3.5 में ही दो जोड़ दो, औसत में ही जोड़ दो, आपका उत्तर आ जाएगा 5.5। तो देखिए आपको ये करने की आवश्यकता नहीं है कि मैं ऐसे भी हल करूँ, नहीं, जो भी परिवर्तन हो डायरेक्ट से किसमें कर दो, औसत में कर दो, आपका उत्तर आ जाएगा। अब यदि मैं आपको क्वेश्चन पे लेके आऊँ, जो मैंने अभी आपको क्वेश्चन लिखवाया है, ये देखिए 12 संख्याओं का औसत 32 है। एक बार क्वेश्चन को देखिए आप। बाबा फरारी राधे राधे, जितेंद्र प्रजापत गुड इवनिंग भाई। चलो क्वेश्चन है 12 संख्याओं का औसत 32 है, यदि प्रत्येक संख्या में दो से गुणा कर दिया जाए तो नया औसत क्या होगा। विद इन फाइव सेकेंड आप इस क्वेश्चन का जवाब दे सकते थे, और जवाब कैसे देना था आपको, यदि 12 संख्याओं का औसत 32 है, प्रत्येक को दो से गुणा कर रहा, आप औसत को ही दो से गुणा कर दो, आपका उत्तर आ जाएगा। सिर्फ औसत को ही दो से गुणा करो, औसत 32 है, 32 गुणा दो कितना होता है, चौसठ। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, चौसठ हो जाएगा। अब देखो कितना सिंपल क्वेश्चन हो चुका है। यदि मैं प्रोसेस पे जाऊँ तो देखो प्रोसेस के लिए मुझे कितना काम करना पड़ेगा, मतलब जितना कहे गुणा करना तो गुणा करके रखूँगा, फिर मैं जोड़ूँगा, फिर भाग लगाऊँगा, तो लंबी चौड़ी प्रोसेस होती है। तो आपको लंबी चौड़ी प्रोसेस पे काम नहीं करना है, सिंपल मेथड पे काम करना है। जो भी प्रक्रिया हमें कहे कि जोड़ करना है जोड़ कर दो, बाकी करना बाकी कर दो। हमें कहा कि गुणा करना है, गुणा दो से करना तो संख्या को नहीं करना है, सिर्फ आप डायरेक्ट से औसत को कर दीजिए, आपका उत्तर आ जाएगा। तो उत्तर कितना आ जाएगा, चौसठ। ये टाइप है गुणात्मक क्वेश्चन का। अब यदि गुणात्मक क्वेश्चन के बाद में एक क्वेश्चन की और चर्चा करूँगा मैं, गुणात्मक से पहले जैसे मान लो संख्याओं का क्वेश्चन आता है, जैसे कुछ संख्या हमें दे दी जाती है, फिर कुछ संख्या हमसे पूछी जाती है, उस टाइप का मैं एक क्वेश्चन बोर्ड पे रखूँगा, उसके बाद में अपन चर्चा करेंगे जो मैंने क्वेश्चन टाइप करवा रखे हैं उनकी। तो देखिए एक नेक्स्ट क्वेश्चन और, ये दो क्वेश्चन समझा के फिर अपन क्वेश्चन की चर्चा करेंगे। आपका क्वेश्चन है पंद्रह संख्याओं का औसत तीस है, पंद्रह संख्याओं का औसत तीस है, पंद्रह संख्याओं का औसत तीस है, जबकि इन संख्याओं में से तेरह संख्याओं का औसत, जबकि इन संख्याओं में, जबकि इन संख्याओं में से तेरह संख्याओं का औसत तेरह संख्याओं का औसत, जबकि इनमें से तेरह संख्याओं का औसत बत्तीस है, शेष दो संख्याएँ बराबर हैं। शेष दो संख्याएँ बराबर हैं तो शेष दो संख्याएँ बराबर हैं तो इन दोनों संख्याओं में, इन दोनों संख्याओं में प्रत्येक का मान बताइए, प्रत्येक का मान बताइए। पहले मैं समझाऊँगा क्वेश्चन को, अभी देखेंगे कुछ एक मेरे ऑफलाइन स्टूडेंट के जवाब आ रहे हैं, किसी के सत्रह हैं, किसी के चौंतीस हैं, देखते हैं बाकी स्टूडेंट का क्या जवाब होता है। मीरा चौसठ बिल्कुल सही है पिछले क्वेश्चन का जवाब, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस को हमें डायरेक्ट ही करना है। देखिए पंद्रह संख्याओं का औसत तीस है, जबकि इन संख्याओं में से तेरह संख्याओं का औसत बत्तीस है। शेष दो संख्याएँ बराबर हैं तो उन दोनों संख्याओं में प्रत्येक का मान बताइए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को आपको एक बार समझना है। मैं दोनों मेथड यूज करूँगा। सबसे पहले मैं बेसिक की ही चर्चा करूँगा आपके साथ। यदि मैं बेसिक की चर्चा करता हूँ सबसे पहले तो ध्यान दीजिए, पंद्रह संख्या है, हमें नंबर दे रखा है, इनका average दे रखा है। यदि मैं नंबर को average से गुणा करता हूँ मेरे पास आता है टोटल। अब देखिए यहाँ से यदि नंबर दे रखा है और नंबर है अपने पास पंद्रह, संख्या पंद्रह है, average तीस है, योग बनेगा चार सौ पचास। फिर यदि मैं इसी क्वेश्चन में दूसरी बात करना चाहूँ आपसे, अपने को तेरह संख्याएँ दे दी हैं, यदि तेरह संख्या दे चुके हैं तो आप रखिए तेरह संख्या, औसत हमें दिया है बत्तीस, मुझे गुणा करना होगा तेरह को बत्तीस से, तो देखो गुणा करते हैं कितना आ रहा है चार सौ सोलह। अब देखिए यहाँ से मेरे पास संख्या पंद्रह है, यहाँ से संख्या पंद्रह, यहाँ से संख्या तेरह है, बची कितनी है संख्या, दो संख्या बची है, संख्या बची है सिर्फ दो। अब देखिए यदि मैं पंद्रह संख्याओं में से तेरह संख्याओं को घटा दूँगा तो दो संख्या बचेंगी। पंद्रह संख्याओं का योग चार सौ पचास है और तेरह संख्याओं का चार सौ सोलह है, दोनों का योग का अंतर करूँगा तो अंतर कितना आएगा चौंतीस। यदि दो संख्याओं का अंतर चौंतीस है, हमें क्वेश्चन ने क्या कहा है, प्रत्येक संख्या का मान बताइए। दो संख्याओं का योग चौंतीस है तो एक संख्या का मान कितना हो जाएगा सत्रह। तो जिन स्टूडेंट्स को सत्रह है उनका बिल्कुल सही है। ये तो है बेसिक मेथड।
अब देखिए बेसिक मेथड पे मैं चाहता हूं आप काम ना करें तो ठीक रहेगा, सीखना है तो बेसिक करिए, यदि आपको एग्जाम क्वालिफाई करनी है तो बेसिक पे मत जाइए, डायरेक्ट से मैं जो मेथड आपके साथ यूज करूं विद इन फाइव या टेन सेकेंड में आप क्वेश्चन कर सकते हो। देखिए एक बार बोर्ड पर, इसी के साथ रखता हूं क्वेश्चन। देखें जगह थोड़ी सी कम है क्योंकि बाकी क्वेश्चन तो मैंने टाइप करवा रखे हैं, उसमें तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। बिल्कुल मेरा सत्रह सही है आपका उत्तर। <coughs> पंद्रह संख्याओं का औसत तीस है। सबसे पहले मैं यहां रखूंगा कि संख्याएं अपने पास है तेरह, जिनका औसत हमें दे रखा है। दो संख्याएं हैं उनका औसत हमारे पास नहीं है, वो हमें निकालना है। तेरह संख्याओं का औसत हमें दिया है उसने बत्तीस। दो संख्याओं का औसत जो हमें निकालना है हम मान लेते हैं एक्स है। फिर यदि यहीं से मैं ये कहूं कि इन सब का तो हमें दे रखा है और इन सब का औसत कितना है तीस। फिर कहूंगा डेविएशन मेथड पे आ जाओ, टाइम ही नहीं लगेगा, जोड़ बाकी गुणा भाग कुछ भी नहीं करना आपको, सीधा क्वेश्चन है। तीस average है। डेविएशन का मतलब विचलन होता है, मतलब कौन सा कितना कम है कितना ज्यादा है ये हमें बताना होता है। तीस से बत्तीस कितना ज्यादा है, दो ज्यादा है, प्लस दो कर दो आप, प्लस दो कर दो। अब एक चीज बताना मुझे, यहां यदि मैं ये कहूं कि तीस संख्या है टोटल, तीस average है, एक में दो की वृद्धि है, तो तेरह में कितने की वृद्धि हो जाएगी, छब्बीस की। यहां से सबको शो हो रहा है कि यहां वृद्धि होगी प्लस छब्बीस की। यदि मैं उस साइड में बैलेंस बराबर करना चाहूं तो ये प्लस का छब्बीस है, उधर कितना जाना चाहिए, माइनस का छब्बीस है, तो आप इधर भेज दो माइनस का छब्बीस है। कितनी संख्या है, दो है, लगा दो भाग दो का। अपने पास तेरह की कमी होगी, औसत कितना था, तीस था, तीस में से तेरह घटा दो आपका उत्तर आ जाएगा। तीस माइनस तेरह बराबर सत्रह। देख सकते हो ये आपका डिवीजन मेथड है, ये बेसिक मेथड है। बेसिक में आपको गुणा करना पड़ेगा, ये तो छोटी संख्या बड़ा गुणा भी आ सकता है आपके सामने, तो यदि ये मेथड अपनाते हो गुणा की आवश्यकता नहीं होगी आपको। बाकी आप जैसा पसंद करो वैसे आप रख सकते हो। चलो अब मैं एक बार के लिए क्वेश्चन पर आता हूं। चलो आइए एक बार क्वेश्चन पर। सबसे पहले तो मोटिवेशनल पॉइंट है उस पर फोकस करते हैं। कल से करेंगे, यही वो वाक्य है जो पूरे जीवन मनुष्य को कामयाबी तक नहीं पहुंचने देता है। बिल्कुल एक सौ एक परसेंट सहमत हूं मैं इस चीज से, और शायद आप सभी भी सहमत होंगे, क्योंकि कल से करेंगे यही वह वाक्य जो पूरे जीवन मनुष्य को कामयाबी तक नहीं पहुंचने देता, और यह हर किसी के साथ होता है। जो कामयाब इंसान है शायद वो इस चीज को कैंसिल कर देता है कि कल से नहीं आज से ही करेंगे। चलो आइए क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन आपके सामने, नौ संख्याओं का औसत साठ है, पहली पांच संख्याओं का औसत पचास है, अंतिम तीन संख्याओं का औसत तो छठवीं संख्या, मैं इसमें थोड़ा करेक्शन रहेगा, मैं कर दूंगा इसमें। विजू कसाना जुड़ चुके हैं, एक बार क्वेश्चन पढ़िए आप, मैं इसका करेक्शन जो रहा वो बताता हूं आपको। नौ संख्याओं का औसत साठ है, पहली पांच संख्याओं का औसत पचास है, अंतिम तीन संख्याओं का औसत सत्तर है। ये रहा आपका करेक्शन, अंतिम तीन संख्याओं का औसत सत्तर है।
अस्सी।
उत्तर आ रहा है, अंतिम तीन संख्याओं का औसत सत्तर है, तो छठी संख्या बताइए, आपको छठवीं संख्या पूछी गई है।
हाँ बी ऑप्शन।
नौ संख्याओं का औसत साठ है, पहली पांच संख्याओं का औसत पचास है, अंतिम तीन संख्याओं का औसत सत्तर है, तो छठवीं संख्या बताइए। शीला कुमार सत्रह बता रहे, बिल्कुल सत्रह ही होगा उत्तर पिछले क्वेश्चन का। आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ जल्दी से। चलो मैं एक बार समझा देता हूं क्वेश्चन को। हमारे चहेते स्टूडेंट चेची भी आ चुके हैं क्लास में। नौ संख्याओं का औसत साठ है। देखो एक बार बेसिक से रखूंगा क्वेश्चन को, उसके बाद में चर्चा करेंगे अपन अपने मेथड की। सबसे पहले नौ संख्याएं हैं, नौ संख्याओं का औसत साठ है। अब किसी को ये लग रहा होगा मैं इनको गुणा क्यों कर रहा हूं, क्योंकि मैंने फर्स्ट क्लास में समझा दिया था कि हमेशा नंबर इंटू average करते हैं, संख्या इंटू औसत करते हैं तो क्या आता है, योग आता है। तो देखिए यहां से नौ गुणा छह चौवन, मतलब पांच सौ चालीस। उसके बाद में हमें दिया पहली पांच संख्या, औसत दे रखा है पचास, मतलब दो सौ पचास। फिर हमें कहा अंतिम तीन संख्या, औसत है सत्तर, दो सौ दस। ठीक है, अब यहां से देखिए जब पांच का पचास है, तीन का सत्तर है, नौ का साठ है। अभी हमें निकालना क्या है, ये टोटल नौ संख्या है, ये टोटल नौ संख्या है। अपने पास ये कितनी संख्या है? आठ है। जो एक संख्या बची है उसका उत्तर हमें निकालना था। तो देखिए ये नौ है, ये आठ है, यदि माइनस करता हूं इसमें से इसको तो अपने पास एक ही संख्या बचेगी और जो हमसे पूछी गई है। तो देखो लास्ट में छठवीं संख्या पूछी है, मतलब अंतिम संख्या आपसे पूछी है। तो देखिए यहां से 540 है और यहां से यदि टोटल योग करता हूं तो 460 होगा। यदि 540 में से 460 घटाऊंगा अपना उत्तर आ जाएगा। तो एक बराबर कितना आ गया? 80। बिल्कुल सीधा क्वेश्चन है, जो स्टूडेंट डायरेक्ट करें वो भी कर सकते हैं, और यदि कोई अपने डेविएशन मेथड पे काम करे तो उनके लिए भी देख लो। टोटल संख्या नौ है, average साठ है, हमारे पास संख्या दे रखी है पांच तीन एक, टोटल संख्या कितनी हो चुकी है? नौ संख्या हो चुकी है। प्रथम तीन का average कितना है? सॉरी पांच का पचास, इनका कितना है? सत्तर, और ये हमें निकालना है। ठीक है, हमें टोटल average मतलब नौ की नौ संख्याओं का average कितना दे रखा है? साठ। डेविएशन लगाइए, साठ से कितना कम? माइनस दस से कितना ज्यादा? प्लस दस। ठीक है, अब देखिए एक में दस कम है तो पांच में कितना कम होगा? पचास, माइनस का पचास से। एक में दस ज्यादा, तीन में कितना ज्यादा? प्लस तीस से। अब देखिए माइनस पचास प्लस तीस, यदि मैं नेट रिजल्ट निकालता हूं तो यहां से नेट रिजल्ट कितना आ जाएगा? माइनस का बीस, माइनस का बीस से। जब बैलेंस बराबर करते हैं तो माइनस बीस उधर जाएगा, किसका होगा? प्लस का होगा, तो प्लस का बीस होगा, और जो भी परिवर्तन होता है किसमें होता है? average में। तो average साठ था, अपना उत्तर हो जाएगा साठ प्लस बीस बराबर अस्सी। ये अपना राइट आंसर होगा। दोनों मेथड मैंने साथ में रख दिए हैं और जिनका उत्तर अस्सी, शीला मीरा सबका उत्तर अस्सी आ रहा है, बिल्कुल राइट आंसर है। चलो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। चार संख्याओं में पहली तीन संख्याओं का औसत पंद्रह है, अंतिम तीन का सोलह है। यदि अंतिम संख्या उन्नीस है तो पहली संख्या बताइए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेवल भी ठीक है क्वेश्चन का। अंकित राजौरिया बिल्कुल भाई अस्सी सही उत्तर है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ जल्दी से फटाफट। क्वेश्चन आपको दे रखा है, चार संख्याएं हैं और जिनका average हमें दिया है, प्रथम तीन संख्याओं का average पंद्रह दिया है, अंतिम तीन का औसत सोलह दिया है। यदि अंतिम संख्या उन्नीस है तो पहली संख्या क्या होगी?
चौधरी रोशन बता रहे हैं सोलह। ऑफलाइन से अपने देवा का उत्तर भी आ रहा है सोलह। एक मिनट का और वेट कर रहा हूं, और किसी के जवाब आए तो। बिल्कुल। ऑफलाइन की इतनी भारी भीड़ है, उसमें जवाब बहुत कम आ रहे हैं, तो मैं चाहूंगा जो पढ़ रखे हैं वो तो कम से कम फटाफट जवाब बताओ। चार संख्याओं में से पहली तीन संख्याओं का औसत पंद्रह है। चलो उत्तर मैं ही रखता हूं। शीला कुमार अट्ठारह बता रही हैं, अट्ठारह नहीं होगा, उत्तर तो सोलह ही होगा। चलो सॉल्यूशन रखते हैं अपन बोर्ड पर। देखिए सबसे पहले चार संख्याएं हैं, चार संख्या अपने मान लेते हैं ए बी सी डी है, चार संख्याएं हैं ए बी सी और डी। अगर चार संख्या ए बी सी डी है और अंतिम तीन का औसत सोलह है, प्रथम तीन का औसत पंद्रह है, तो मुझे बताइए ये चार संख्या है, इनमें चार में प्रथम तीन कौन सी हैं? ए बी और सी है। इसी क्वेश्चन में मैं ये कहूं कि आप मुझे बताइए कि अंतिम तीन संख्या कौन सी है? बी सी और डी है। तीन तीन संख्या हो चुकी है। अब ये कहूं कि जो प्रथम तीन संख्या है और संख्याओं का नाम रख देता हूं, तीन संख्या है ए बी और सी, इनका औसत हमें दिया है पंद्रह, तो योग कितना बन जाएगा? पैंतालीस। ठीक है, अब यहीं से ये कहूं जो अंतिम तीन संख्या है, अंतिम तीन संख्या है बी सी और डी, इनका औसत हमें दिया है सोलह, योग कितना बन जाएगा? अड़तालीस। हमें लास्ट संख्या भी दे रखी है, लास्ट संख्या का नाम क्या है? डी, लास्ट संख्या है डी। अब देखो यहां यदि मैं इसको सोल्व करता हूं तो देखो बी से बी गया, सी से सी गया, बचा क्या है? ए माइनस डी। अंतर करूंगा तो ए माइनस डी। अब ए माइनस डी के बराबर यहां से अंतर करूंगा, पैंतालीस माइनस अड़तालीस कितना रहेगा? माइनस तीन रहेगा। ठीक है, अब यहां से देखिए डी का मान ऑलरेडी हमें दिया गया है, तो बताओ डी का मान कितना है? उन्नीस। अब बराबर कितना है? माइनस तीन है। उन्नीस प्लस का है, उधर जाएगा तो माइनस का, तो उन्नीस माइनस का उधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, तो ए बराबर कितना आ गया? सोलह। ए बराबर सोलह।
ए बराबर सोलह। क्वेश्चन ने क्या पूछा है? पहली संख्या बताइए, तो पहली संख्या कौन सी है? ए, तो ए का मान कितना आ गया? सोलह। बस यही आपका उत्तर था, बहुत कम स्टूडेंट का जवाब था। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तीस संख्याओं का औसत पंद्रह है, इनमें प्रथम अट्ठारह का औसत दस है, अगली ग्यारह का औसत बीस है, अंतिम संख्या बताइए। सेम क्वेश्चन चल रहा है, एच डब्ल्यू के रूप में आपको क्वेश्चन करके लाना है। कमेंट बॉक्स में इसका जवाब जरूर देखूँगा मैं, किन किन बच्चों का जवाब आता है। एच डब्ल्यू डाल दिया है, ये सभी स्टूडेंट को करना है और इसका कमेंट बॉक्स में अपने उत्तर जरूर शो करूँगा मैं कि कौन कौन स्टूडेंट जवाब देते हैं, कौन नहीं देता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तापमान से रिलेटेड क्वेश्चन है, एक मैं समझाऊँगा आपको। किसी सप्ताह सोम मंगल बुध का औसत तापमान 40 डिग्री सेंटीग्रेड था, मंगल बुध तथा बृहस्पतिवार का औसत तापमान 41 डिग्री सेंटीग्रेड था। यदि बृहस्पतिवार का तापमान 38 डिग्री सेंटीग्रेड हो तो सोमवार का तापमान कितना था? अच्छा क्वेश्चन है और एक बार आपको समझना है क्वेश्चन को। कुछ एक बच्चे ऑफलाइन में पढ़ चुके हैं ये सारी चीजें, तो उनका तो जवाब आ भी जाए तो कोई दिक्कत का विषय नहीं है, लेकिन जो नहीं पढ़े हैं उनको एक बार इस क्वेश्चन को देखना है। सबसे पहले इनको मैं शॉर्ट में रखता हूं। किसी सप्ताह सोम मंगल और बुध, सोम मंगल और बुध, इनका हमें तापमान दे रखा है 40 डिग्री, औसत दे रखा है। अब ये चीज तो हर किसी के माइंड में है कि औसत गुणा संख्या बराबर योग होता है। संख्या कितनी है? एक दो तीन। यदि मुझे योग निकालना तो योग कितना हो जाएगा? 40 गुणा तीन बराबर 120। फिर मैं बात करता हूं नेक्स्ट हमें दे रखे हैं तीन वार और तीन वार अगले अपने हैं मंगल बुध तथा बृहस्पतिवार। तीन है मंगल बुध और बृहस्पतिवार को मैं गुरुवार कर देता हूं, और इनका औसत तापमान हमें दिया है 41 डिग्री। अब वही बात, संख्या तीन है, इकतालीस को तीन से गुणा करेंगे 123 आएगा, तो ये अपने पास आ चुके हैं तापमान। लास्ट में पढ़िए आगे, यदि बृहस्पतिवार का तापमान, यदि बृहस्पतिवार का तापमान 41 डिग्री सेंटीग्रेड हो, यदि बृहस्पतिवार का तापमान 41 डिग्री सेंटीग्रेड हो, अच्छा ये तो तीनों का है, ये तो तीनों का है, बृहस्पतिवार का तापमान 38 डिग्री सेंटीग्रेड हो तो सोमवार का तापमान कितना होगा? अब एक चीज बताओ मुझे, सोम, मंगल, बुध, मंगल, बुध, गुरु। यहां से हमें दिया 40 गुणा 3 120 होता है, यहां 123 होता है। यदि इन तीन में मैं चौथा जोड़ दूं, मतलब सोम, मंगल, बुध, और इसमें क्या ऐड कर दूं, गुरु ऐड कर दूं, तो बताओ चार हो जाएंगे क्या? यदि सोम, मंगल, बुध, गुरु में से मंगल, बुध, गुरु गठा दूं तो क्या बचेगा बताओ? मंगल से मंगल, बुध से बुध और गुरु से गुरु, बचा क्या? सिर्फ सोम। तो अपना उत्तर किसका आएगा फिर? सोम का ही आएगा। अब देखिए यहां मैंने ऐड किया है, जोड़ किया, तो यहां भी क्या करना होगा? जोड़ करना होगा। 120 में कितना जोड़ दो? 38 जोड़ दो, कितना आ जाएगा? एक सौ अट्ठावन, एक सौ अट्ठावन। अब यदि इन चार का एक सौ अट्ठावन था, मैंने इन तीन को घटा दिया, तो इन तीन का कितना है? एक सौ तेईस है। एक सौ अट्ठावन में से यदि एक सौ तेईस घटा देता हूं तो मेरे पास कितना बचता है? 35 डिग्री सेंटीग्रेड। जिसका उत्तर 35 है उनका बिल्कुल सही है। श्री राम यादव बता रहे हैं 35 बिल्कुल सही है। रोकी प्रजापत राम राम भाई। अभिषेक जी नमस्ते सर। चलो <clears throat> आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया आपको, चार लड़कों तथा तीन लड़कियों ने औसतन 120 रुपए खर्च किए, उनमें लड़कों ने यदि औसतन 150 रुपए खर्च किए हों तो लड़कियों का औसत खर्च बताइए। एकदम आसान क्वेश्चन है। शीला कुमावत 35 बता रही हैं, बिल्कुल सही है। अभी जो मैंने स्क्रीन पे क्वेश्चन रखा बहुत आसान क्वेश्चन है, देखता हूं कौन-कौन कितना जल्दी जवाब देते हैं। ऑफलाइन से जवाब आ रहे हैं अजय 80, देवा का आ रहा है 90। देखते हैं अलग-अलग उत्तर आने का मतलब कहीं ना कहीं क्वेश्चन में कंफ्यूजन है। चलो 80 उत्तर आ रहा है, देखते हैं 80 आता है 90 आता है। सबसे पहले चार लड़के हैं, चार लड़के प्लस तीन लड़कियां, और टोटल औसत है इनका 120। यदि यहां से मैं ये कहूं आपको कि चार लड़के और तीन लड़कियां, औसत हमें दे रखा है 120 है। अब यदि मैं टोटल की बात करूं, फिर वही बात कहूंगा आपको कि अपने को जाना है सिर्फ तीन चीजें, औसत, योग, संख्या। अपने पास टोटल संख्या हो चुकी है 7, average अपने पास 120 है, तो योग कितना हो जाएगा? 840। प्रोसेस में एक ही चीज पे काम कर रहा हूं कंटिन्यू। फिर हमें कहा गया कि लड़कों का औसत कितना है? 150। लड़के हैं कितने? चार। चार का औसत यदि 150 है तो योग कितना होगा? 600। योग हो जाएगा 600। फिर एक चीज और कही उसने, और वो उसने ये कहा कि जब जो लड़कियां बची हैं उनका औसत बताना है। तो सबसे पहले मुझे एक चीज बताओ आप कि जब 840 सात का योग है, चार का योग 600 है, तो बचे कितने हैं? तीन बचे हैं, और तीन का योग कितना बचा है? 240 से। हमें पूछा गया है औसत, औसत पूछा है, तो औसत निकालते कैसे हैं? औसत निकालते हैं योग बटा संख्या, योग बटा संख्या। अपने पास योग कितना बचा है? 240 का। संख्या कितनी बची है? तीन बची है। यदि भाग लगाएंगे तो कितना उत्तर आएगा? 80। जिस स्टूडेंट का उत्तर 80 था उनका बिल्कुल राइट आंसर है, बाकी गलत है। शीला कुमावत 90 बता रहे हैं, बिल्कुल गलत है, मैंने सॉल्यूशन रख दिया है। श्रीराम यादव बिल्कुल सही है आपका 80। चलो हाँ 80 है, बिल्कुल सही है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सात लगातार आने वाले धन पूर्णांकों का औसत 26 है, इन पूर्णांकों में सबसे छोटा कौन सा है? बेहद आसान क्वेश्चन डाला है भाई अब की बार तो। शीला, मीरा, श्रीराम सबका सही है, 80 उत्तर आ रहा है। हम्म, पिछले क्वेश्चन का अभी तो 80 आपके ऑप्शन में ही नहीं है। आराम से सोचिए, बड़ा आसान क्वेश्चन डाला है, सात लगातार आने वाले धन पूर्णांक। अब लगभग बच्चे तो ऐसे हैं जिनको धन पूर्णांक का ही नहीं पता होता कि धन पूर्णांक क्या होता है। कुछ एक तो इसे घन समझते हैं तो क्वेश्चन में घन करने की कोशिश करते हैं। धन पूर्णांक कहा है? 23। सबसे पहले बेसिक की चर्चा करूंगा, ध्यान दीजिए आप। बेसिक क्वेश्चन कैसे होता है पहले बेसिक सीखो आप। बाकी चाहूं तो सिर्फ 2 सेकंड का काम है क्वेश्चन का उत्तर बताना, लेकिन सबसे पहले अपन फॉर्मेट पे काम करेंगे कि बेसिक कैसे होता है क्वेश्चन का। देखिए, सात लगातार आने वाली धन पूर्णांकों का औसत 26 है। धन पूर्णांक हो चाहे ऋण पूर्णांक हो, चाहे सम हो चाहे विषम हो, हमें पहली संख्या कौन सी माननी है? एक्स माननी है। लगातार सात है, पहली संख्या एक्स है, सम विषम नहीं कहा, सिर्फ लगातार है। पहली एक्स, दूसरी x plus one, x plus two, X plus three, x plus four, x plus five और x plus six. कितनी संख्या हो गई है? सात संख्या हो चुकी है। यदि सात संख्या हो चुकी है तो आप मुझे बताइए, हमें संख्या दे रखा है, नंबर दे रखा है, average इनका दे रखा है, क्या आप टोटल नहीं निकाल सकते? निकाल सकते हो, ठीक है। तो देखो नंबर कितना है? सात। average कितना है? छब्बीस है। तो छब्बीस को मैं सात से गुणा करूं तो छब्बीस गुणा सात कितना होता है? एक सौ बयासी। योग कितना आ चुका है? एक सौ बयासी। यदि योग एक सौ बयासी टोटल है, अब टोटल के बराबर क्या होता है? टोटल होता है सात संख्याओं को जोड़ना है, सात संख्याओं को जोड़ना है। देखो सबसे पहले जोड़ने के लिए x देखते हैं, कितने x है टोटल? सात x है। तो सबसे पहले मैंने रखा सात x प्लस सात x प्लस। अब यहां से संख्याओं का योग कितना है? एक दो तीन, तीन तीन छह, चार दस पांच पंद्रह और छह इक्कीस। सात एक्स प्लस इक्कीस किनका योग है? इन सात संख्याओं का योग है, ठीक है। अब यदि इन सात संख्याओं का योग दे रखा है सात एक्स प्लस इक्कीस और हमें टोटल योग दिया एक सौ बयासी, यदि हमें वैल्यू निकालनी है x की तो देखो 21 को उधर भेजेंगे, उसके बाद में सात का भाग लगाएंगे। तो प्रोसेस को मैं थोड़ा इधर रख देता हूं, प्रोसेस यूं हो जाएगी सात एक्स बराबर एक सौ बयासी माइनस इक्कीस और सात एक्स, अब यहां से x की वैल्यू रखूंगा, x बराबर एक सौ बयासी में से इक्कीस गया, कितना बचेगा? एक सौ इकसठ। X की वैल्यू अब यहां से x ये तो नीचे सात था तो भाग लगा दो सात का, कितना आ जाएगा? सिर्फ तेईस। ये तो है बेसिक मेथड, जो स्टूडेंट बेसिक से कर रहे हैं वो तो करेंगे इस तरीके से। अब यदि कोई बेसिक नहीं करना चाहे तो सीधा सा करेगा क्वेश्चन को, और सीधा कैसे अपनाएगा क्वेश्चन में? सात संख्या है, एक से कर दो स्टार्ट, लेकिन औसत 26 है। देखो औसत 26 है, औसत का मतलब क्या होता है? मध्य मान होता है, बीच का मान होता है। तो बीच में कितना होना चाहिए? 26। सात है, बीच का मान हमारे पास है, तीन इससे बाद में, तीन इससे पहले होनी चाहिए, कंटिन्यू है, लगातार है। तो देखो 26 के बाद कितना आता है? 27, 28 और उनतीस, तीन संख्या बाद में हो चुकी है। तीन संख्या पहले भी होनी चाहिए क्योंकि ये तो मध्य मान था, तो इससे पहले क्या आएगा? 25, फिर 24 और फिर 23। हमें क्या पूछा क्वेश्चन ने? सबसे छोटा मान बताना है। सबसे छोटा कौन सा है? 23। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? 23। ये भी आप कर सकते थे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, बेसिक भी मैंने रखा है आपके लिए और जो क्वेश्चन सॉर्ट आउट होता है वो भी मैंने रख दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आठ क्रमिक संख्याओं का औसत 6.5 है, उनमें से सबसे छोटी तथा सबसे बड़ी संख्या का औसत बताइए। 6.5। ऑफलाइन से जवाब बहुत फास्ट आ रहे हैं, शायद सारे के सारे इंटेलिजेंट हो चुके हैं। आठ क्रमिक संख्याओं का औसत 6.5 है, उनमें से सबसे छोटी तथा सबसे बड़ी संख्या का औसत बताना है। चलो, पिंकी का उत्तर आया ए, और ए मतलब 6.5। चलो सॉल्यूशन रखते हैं क्वेश्चन का। एक बार संख्या मान के बता देता हूं मैं कंप्लीट आपको। आठ क्रमिक संख्या है, लगातार आठ संख्या है। आठ संख्या रखूंगा, पहली संख्या x कंटिन्यू है तो x plus one, x plus two, x plus three, x plus four, x plus five, x plus six और x प्लस सेवन। आठ संख्या हो चुकी है। योग की बात कर रहे हैं तो योग निकालने के लिए सबसे पहले आठ को किससे गुणा करना होगा? 6.5 से। 6.5 इंटू आठ, बताओ योग कितना होगा? योग कितना होगा? बावन। योग होगा बावन। इसके बाद में यहां से योग के बराबर योग होना चाहिए, योग के बराबर योग, तो मैं इनका योग करूंगा। अब देखो योग का मतलब जोड़ होता है, इन सभी को जोड़ूंगा। तो देखो पहले एक्स एक्स को जोड़ूंगा सभी जगह से, कितने एक्स हैं टोटल? सात एक्स हैं। यदि सारे के सारे एक्स जोड़ता हूं, संख्या आठ है तो कितने एक्स हो जाएंगे? आठ एक्स हो जाएंगे। यदि आठ एक्स टोटल है, अब मैं नंबर को जोड़ूंगा तो देखो सात और छह तेरह, तेरह और पांच अट्ठारह, चार बाईस, बाईस तीन पच्चीस और दो सत्ताईस और एक अट्ठाईस से योग बराबर योग तो कितना होगा? बावन होगा। अब देखो अट्ठाईस को उधर भेजेंगे माइनस का हो जाएगा, आठ एक्स बराबर बावन माइनस अट्ठाईस कितना बचेगा बताओ? चौबीस। चौबीस थोड़े बचेगा, बीस बीस, हाँ सही है चौबीस, चौबीस ही बचेगा। एक्स की वैल्यू निकालनी है तो चौबीस बटा आठ कितना आ जाएगा? तीन। जहां एक्स रखा था वहां कितना रख दो? तीन रख दो। तो पहली संख्या तो तीन है, अंतिम संख्या तीन प्लस सात बराबर दस हो जाएगी। हमें क्या पूछा है? सबसे छोटी व सबसे बड़ी संख्या का औसत बताइए। औसत बताएंगे तो तीन प्लस दस बटा दो, तो तेरह बटा दो बराबर कितना होता है? छह पॉइंट पांच। ये था आपका क्वेश्चन। आइए जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
श्री राम यादव बता रहे छह पॉइंट पांच, अंकित राजौरिया बता रहे बावन। भाई अंकित बावन तो योग होगा टोटल, अभी तो हमें छोटी और बड़ी का पूछा है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार क्रमागत सम संख्याओं का औसत पंद्रह है, उनमें से दूसरे नंबर की सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी? बहुत आसान क्वेश्चन है और संख्याओं के क्वेश्चन मैंने रखे हैं तीन चार क्वेश्चन, क्योंकि संख्याओं में किसी को कोई दिक्कत नहीं आए। चार क्रमागत संख्या है, औसत पंद्रह है, संख्याओं के दो तीन क्वेश्चन अपने हो भी चुके हैं। ऑफलाइन से जवाब है ऑप्शन बी, अच्छा डी सोलह। पिंकी चौधरी का डी आ रहा है, बिल्कुल सही है। जल्दी कीजिए, एक मिनट के भीतर क्वेश्चन हो जाना चाहिए क्योंकि मामला सिंपल ही है, कोई टफ है नहीं। चलो अपन रखते हैं सॉल्यूशन, जिनका सोलह है बिल्कुल सही उत्तर है। चार क्रमागत सम संख्या है। अब देखो सम हो चाहे विषम हो, अभी मैं एक चीज अपन क्लियर करेंगे। सबसे पहले सम और विषम सीखने से पहले आपको ध्यान देना है बोर्ड पर। देखो सम हो चाहे विषम हो, पहली संख्या अपन मानेंगे x, पहली संख्या मानेंगे x। सबसे पहले सम की बात करूंगा, उसके बाद में बात करेंगे विषम की। देखो पहली संख्या x है तो विषम भी कौन सी है, x ही है, ठीक है। सम और विषम, पहली संख्या दोनों में मैंने x को माना है, x यहां भी है, x यहां भी है। अब देखो पहली सम संख्या होती कौन सी है, दो होती है। पहली सम संख्या दो होती है और दूसरी सम संख्या कौन सी होती है, चार होती है। सॉरी, पहली विषम संख्या कौन सी होती है, एक होती है। ध्यान देना अच्छे से क्वेश्चन को पढ़ना। संजू सैनी, श्री राम, शीला कुमार, सबके सोलह उत्तर आ रहे, बिल्कुल सही है। अंकित योग ही बताया सर, बिल्कुल सही है, योग तो आपका सही है, लेकिन क्वेश्चन में आगे छोटी और बड़ी का हमसे पूछा था तो वो और निकालना था, कोई बात नहीं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सम संख्या मैंने कहा दो पहली मैंने ली है, पहली विषम संख्या मैंने एक ली है, और यदि मानूंगा तो दोनों को एक्स मान रहा हूं। यदि यहां से मैं ये कहूं आपको कि मुझे आप पहली, पहली निकाल ली है, अब दूसरी सम संख्या बताइए कितनी होगी, या फिर दूसरी विषम संख्या, पहली विषम संख्या एक है तो दूसरी विषम क्या होती है, तीन होती है, तो x का मान एक है तो बताओ दूसरी कितनी हो जाएगी, x प्लस दो हो जाएगी। अब ये यदि x प्लस दो है और मैं इसी क्वेश्चन में आपको कहूं कि आप मुझे दूसरी सम संख्या बताइए, तो पहली सम कितनी है, दो, दूसरी कौन सी होगी? चार। तो x में कितना जोड़ना होगा? दो जोड़ना होगा। देखो पहली सम x, दूसरी सम x प्लस दो, पहली विषम x, दूसरी विषम x प्लस दो। अब यहां से आप कंटिन्यू रख सकते हो, x प्लस दो, यहां से x प्लस चार, x प्लस छह, x प्लस आठ। कितनी सम संख्या हो चुकी है? एक, दो, तीन, चार, पांच सम संख्या। यदि मैं पांच ही विषम संख्या बनाऊं तो कैसे बनाना होगा? पांच ही विषम संख्या बनाएंगे तो x प्लस दो, x प्लस चार, x प्लस छह, x प्लस आठ, यही बनेंगी कंटिन्यू। अब एक चीज और, यदि इसी क्वेश्चन में अपन सोच रहे हैं कि यार तो सेम सेम ही है, सम भी सेम है और विषम भी सेम है, तो बिल्कुल इसमें सेम ही रहेंगी, लेकिन x की जगह यहां दो रखना है, यहां एक रखना है, फर्क तो इतना ही है। अब अपना क्वेश्चन देखो क्या है, चार लगातार सम संख्याओं का औसत पंद्रह है, तो चार लगातार लेनी है तो पांचवी को हटा दो, पांचवी को हटा दो। अब मैं एक बार के लिए मैंने समझाने के लिए रखा था, अब मैं विषम को भी हटा देता हूं क्योंकि इसका काम ही नहीं है अपने पास। अब देखो चार सम संख्या आ चुकी है अपने पास, x, x प्लस दो, x प्लस चार और x प्लस छह होंगी, इनका औसत पंद्रह है। मैं काफी टाइम से आपको एक ही चीज बता रहा हूं कि यदि हमारे पास नंबर संख्या दे रखी है, average दे रखा है, तो अपन क्या निकाल सकते हैं? योग निकाल सकते हैं। संख्या दे रखी है, औसत दे रखा है, हम योग निकाल सकते हैं। तो देखिए अपने पास संख्या कितनी है? चार है, संख्या चार है, औसत कितना है? पंद्रह है, योग कितना हो जाएगा? साठ हो जाएगा। काफी टाइम से पढ़ रहे हैं, योग के बराबर योग रखना होता है, तो देखिए यहां से योग देखते हैं कितना होता है, x x x x, कितना x हुआ? चार x प्लस से दो, चार, छह और छह बारह, बराबर कितना है? साठ। बारह को उधर भेजेंगे किसका होगा? माइनस का। तो यहां चार एक्स बराबर कितना बचा? अड़तालीस। तो x बराबर अड़तालीस बटा चार बराबर बारह। x की वैल्यू कितनी आई है? बारह। अब जहां हमने x रखा था वहां कितना रख दो? x रख दो। तो ये बारह है, ये बारह और दो चौदह हो जाएगी, ये बारह अपना दो प्लस x का मान कितना? बारह, तो बारह और चार सोलह हो जाएगी, और ये बारह और छह अठारह हो जाएगी। हमें कौन सी संख्या पूछी गई है? बड़े से दूसरी, तो बड़े से दूसरी कौन सी है? सोलह है। तो अपना उत्तर क्या हो जाएगा? सोलह। जिसका उत्तर सोलह आया था बिल्कुल सही है। अंकित राजौरिया बिल्कुल सही है, सोलह उत्तर। चलो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
तापमान का क्वेश्चन है, अभी समझाया था थोड़ी देर पहले, अभी लाइव में मैंने बताया तापमान का क्वेश्चन। किसी सप्ताह के प्रथम चार दिनों का औसत तापमान सैंतीस डिग्री है, अंतिम चार दिनों का तापमान इकतालीस डिग्री है, पूरे सप्ताह का तापमान उनचालीस डिग्री है, तो चौथे दिन का तापमान बताइए। संख्याओं से रिलेटेड क्वेश्चन है, संख्याओं से रिलेटेड है। आपको सात का दिया है, आठ का दिया है, सिर्फ एक संख्या का बताना है। थोड़ा जल्दी बताएँगे मुझे, लास्ट और लास्ट एक मिनट में, एक मिनट में क्वेश्चन का जवाब देना है।
वही रहेगा सर। उनचालीस।
उनचालीस, ऑफलाइन से पहला जवाब आया उनचालीस। जल्दी कीजिए। क्वेश्चन नहीं करने का मतलब आपको समझ नहीं आया है क्वेश्चन, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन मैं ऑलरेडी करवा चुका हूं आपको। सी ऑप्शन चालीस, अच्छा ये चेंज कर रखा ऊपर नीचे, अच्छा चलो ये सी था और ये डी है, तो आपका उत्तर आ रहा है उनचालीस। देखते हैं, चलो कोई बात नहीं, ऑनलाइन में कम जुड़े हैं क्योंकि टाइम कुछ ऐसा है अपना, लेकिन जो ऑफलाइन बैठे हैं वो तो कम से कम बताओ, क्योंकि ऑफलाइन में इतनी सारी भीड़ बैठी है, तो वो तो जल्दी से जवाब दो मुझे कम से कम। थर्टी नाइन, उनचालीस। चलो बोर्ड पे ध्यान दीजिए। सबसे पहले हमें कहा किसी सप्ताह के प्रथम चार दिन, देखो संख्या फिर से एक ही चीज चल रही है अपने, नंबर इंटू average बराबर टोटल। एक ही चीज पे वर्क कर रहे हैं अपन काफी टाइम, हर क्वेश्चन में यही फॉलो हो रहा है। संख्या दे रखी है चार, औसत है सैंतीस, फिर हमें कहा वापस से कि संख्या चार, औसत कितना दिया है इकतालीस, ठीक है। फिर लास्ट में सप्ताह है, पूरा सप्ताह दिया, पूरा सप्ताह में कितने दिन होते हैं, सात दिन होते हैं, औसत कितना है उनचालीस।
अरे आठ में ग्यारह।
अब सीधा सा क्वेश्चन हो चुका है, यहां से देखिए क्वेश्चन में
सप्ताह आठ दिन हो जाए।
ये आठ है, ये सात है, यदि आठ में से सात घटा दो क्या बचेगा, एक बचेगा, और वही हमसे पूछा गया है, ठीक है। यहां से योग निकालेंगे, सैंतीस गुणा चार कितना होता है एक सौ अड़तालीस, इकतालीस गुणा चार एक सौ चौसठ है, और उनचालीस गुणा सात बताओ दो सौ, चालीस को सात से कर दो, चालीस को सात, सात चार अट्ठाईस में दो सौ अस्सी होता है, और एक सात घटा दो, तिहत्तर है या बहत्तर? तिहत्तर होगा। एक सात घटाना था सिर्फ, दो सौ तिहत्तर। गुणा भी थोड़ा फास्ट करना हमें, ऐसे थोड़े अलग से रखेंगे उनचालीस गुणा सात, नहीं, चालीस गुणा सात करो दो सौ अस्सी होता है, एक सात घटा दो आगे उत्तर, तो दो सौ तिहत्तर। अब देखिए हमारे पास चार का दे रखा है स्टार्ट में, चार और चार आठ का टोटल योग कितना है? तीन सौ बारह, और आठ सात का कितना है? दो सौ तिहत्तर। सिर्फ अंतर करना था, अंतर करेंगे तो तेईस और बारह कितना होता है? तेईस नहीं, यहां से सात, सत्ताईस और बारह उनचालीस, तो उत्तर कितना आ जाएगा? उनचालीस डिग्री सेंटीग्रेड। ये आपका क्वेश्चन था, और ऐसे क्वेश्चन तो मैंने अलग से भी बताए हैं। श्री राम यादव, शीला कुमार, सबके उनचालीस आ रहे हैं और बिल्कुल सही उत्तर है। इसी क्वेश्चन को यदि मैं अपने डिवीजन मेथड से करना चाहूं तो देखो एक बार देखते हैं, चेक करते हैं। गुणा करने के बजाय हमें थोड़ा क्वेश्चन जल्दी मिल जाए, क्योंकि चार और चार आठ का दिया है, सात का दिया है, अधिक का दिया है ना, और एक का हमसे पूछा है, सात का ऊंचा, लेकिन सभी का नहीं दिया है। डिवीजन में हमें क्या करना पड़ता है, कम संख्या हो तो उनके लिए बिल्कुल सेटिस्फाई करता है हमें, क्योंकि सात का उनचालीस है और हमें तो आठ दे रखी है ऑलरेडी, तो आठ का नहीं दिया है, आपको बेसिक से ही करना है। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है ए व बी की मासिक आय चौदह हजार, ए तथा बी की औसत मासिक आय चौदह हजार तथा बी व सी, बी व सी की औसत आय पंद्रह छह सौ तथा सी व ए की औसत मासिक आय याद करें। थोड़ा सा कंफ्यूजन है क्वेश्चन में, यहां से आय नहीं पूछेगा। सी तथा ए की आय चौदह हजार चार सौ रुपए है, तो सी की मासिक आय बताइए। ऐसे क्वेश्चन है शायद ये। पिंकी का जवाब आया चौदह हजार। देखते हैं, आसान क्वेश्चन था वैसे। ए तथा बी, मैं क्वेश्चन में थोड़ा सा करेक्शन मैंने बताया आपको कि ए तथा बी की औसत मासिक आय चौदह हजार है, बी और सी की औसत मासिक आय पंद्रह छह सौ है, सी और ए की मासिक आय चौदह चार सौ है, तो सी की मासिक आय बताइए। ऐसे क्वेश्चन है। रखता हूं क्वेश्चन को। सबसे पहले ए प्लस बी की है, कितनी है? चौदह हजार। उसके बाद में बी प्लस सी, और बी प्लस सी की कितनी है? पंद्रह हजार छह सौ। और फिर ए तथा सी की चौदह हजार चार सौ। आप प्रोसेस से करो तो एक काम कर सकते हो कि भाई इनको सबको मुझे दो से गुणा करना होगा, और औसत का मतलब सेम होता है, मतलब औसत जैसे ए और बी का चौदह हजार है, ए का भी चौदह तो बी का भी चौदह, सेम सेम है, तो मैं ये कह सकता हूं कि आप इनको गुणा नहीं करो तो भी चलेगा। बाकी प्रोसेस तो ये कहती है कि इनको दो से गुणा करूंगा, फिर सबका योग करूंगा, फिर दो का भाग लगाऊंगा। तो आप इस क्वेश्चन को थोड़ा सा सॉर्ट आउट कर सकते हो, इसको सेम ही मान लो आप, A plus B plus C बराबर चौदह हजार प्लस पंद्रह छह सौ प्लस चौदह हजार चार सौ, ठीक है। यदि इस क्वेश्चन में यहां से हमें एबीसी का दे रखा है और किसका पूछा है, सी का पूछा है, तो सी किसमें नहीं मिलेगा,
दो तो करो। दो तो लगाओ इसमें। दो कॉमन नहीं तो दो दो बार
सभी दो दो बार है। मैं इसको थोड़ा सॉर्ट आउट और कर रहा था, पंद्रह छह सौ और हाँ, यदि कोई डायरेक्ट चाहे तो उनके लिए रख रहा था मैं ये, बाकी तो वैसे पूरा तो होगा ही होगा, थोड़ा सा शॉर्ट और करवा रहा हूं आपको क्वेश्चन, मतलब यहां से ये गुणा नहीं करना पड़े आपको, थोड़ा सा शॉर्ट और देखो।
छत्तीस हजार आठ सौ।
एबीसी का कितना है, यही है सबका योग, ठीक है, मैंने डबल नहीं लिया क्योंकि औसत सबका समान होता है। यहां से हमें किसका मान निकालना है, सी का, तो सी जिसमें नहीं है, मतलब सी किन किन में है, इन दोनों में है, तो उनको माइनस कर दो इसमें से, आपके पास क्या बच जाएगा, सिर्फ सी का मान आ जाएगा। तो अपन यदि दोनों को माइनस करते हैं किस किस को, पंद्रह छह सौ और चौदह चार सौ, क्योंकि देखो सी इन दोनों में ही है, इसमें नहीं है, तो अपने आप उत्तर आ जाएगा अपना चौदह हजार। तो इनको माइनस कर दो तो भी उत्तर कितना आता है, चौदह हजार। ये थोड़ा डायरेक्ट प्रोसेस है, इसमें भी आप काम कर सकते हो, ठीक है। इसमें गुणा नहीं करना पड़ेगा, इसमें सीधा हो जाएगा क्वेश्चन। भाई देखो तीनों का average दे रखा है तो average मैंने सीधा सीधा ही रख दिया कि गुणा नहीं किया यहां से। फिर इन दोनों में सी है तो इन दोनों को ही माइनस कर दो, अपने पास बचेगा सिर्फ उसी का मान, क्योंकि एबीसी में से एबी घटा दूंगा। भाई देखो एबीसी है तो सी जिसमें मौजूद है उन उनको घटा दो, फिर वही बच जाएगा अपने पास, ठीक है। तो उत्तर कितना आ जाएगा, चौदह हजार। आप ऐसे भी कर सकते हो। बाकी प्रोसेस से रखते हैं एक बार क्वेश्चन को, ये तो आपको करना ही करना, ये तो शॉर्ट टाइम बचाने का मेथड है। बाकी यदि अपन कंप्लीट प्रोसेस से करते हैं क्वेश्चन को, तो देखो अपने पास संख्या है, औसत दे रखा है, तो योग निकाल दो, कितना आएगा अट्ठाईस हजार। यहां से कितना आएगा पंद्रह, पंद्रह दो तीस और छह सौ बारह सौ में इकतीस दो सौ।
और यहां से अट्ठाईस आठ सौ, अट्ठाईस आठ सौ, ठीक है। अब यहां से इनको रखता हूं two A plus B plus C बराबर <clears throat> योग करेंगे, कितना आया टोटल? कंप्लीट आ रहा है अट्ठासी, चलो अट्ठाईस हजार टोटल, तो एबीसी बराबर कितना हो जाएगा? चवालीस हजार। एबीसी बराबर चवालीस हजार। अब देखो एबीसी बराबर चवालीस हजार है, हमें किसका मान निकालना है? सी का। सी जिसमें नहीं है उसको माइनस कर दो, तो सी किसमें नहीं है? इसमें नहीं है, तो अट्ठाईस हजार माइनस कर दो इसमें से, तो चौवालीस में से अट्ठाईस घटाओ कितना आएगा? प्रोसेस ऐसे होगी, A plus B plus C minus A plus B. ABC का मान कितना है? चवालीस हजार, और माइनस कितना करें? अट्ठाईस हजार, तो कितना बचता है? चौदह हजार। फिर आपका उत्तर चौदह कैसे आ रहा है? हम्म,
या तो या
क्यों?
तैतीस हजार या फिर सी चौवालीस माइनस कर दो जाए।
सी तो निकालना है हमें, सी तो निकालना है। कैलकुलेशन चेक कर लो एक बार, क्योंकि चौवालीस हजार टोटल बचा इनका और हमें माइनस करना है अट्ठाईस हजार, क्योंकि सी हमें निकालना है, तो ए बी को ही तो घटाऊंगा, तो ए बी को घटाएंगे।
सोलह हजार आ रहे हो।
ऑप्शन में है सोलह हजार,
हाँ।
हाँ श्रीराम यादव का सोलह हजार आया, शीला पिंकी इनका चौदह हजार आया है। एक बार चेक करिए आप क्वेश्चन को, कैलकुलेशन तो कहीं मिस्टेक नहीं है,
सोलह हजार ही आ रहा है।
देख देता हूं मैं भी एक बार क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, बाकी अपने हिसाब से सोलह हजार ही आना चाहिए। क्वेश्चन है ए बी की मासिक आय पूछी गई है, कैलकुलेशन के हिसाब से अपना क्वेश्चन सही चलना चाहिए। कितना आ रहा है सीट में? हाँ सोलह हजार ही आएगा, राइट आंसर होगा सोलह हजार। सोलह हजार बिल्कुल राइट आंसर है, क्योंकि अपने को कैलकुलेशन क्लियर होनी चाहिए, तो जिनका उत्तर सोलह हजार है उनका बिल्कुल सही उत्तर है।
सर आपने पहले वाले मेथड में चौदह हजार निकाला था।
चौदह हजार नहीं होगा, वो गलत रहेगा फिर, क्योंकि चौदह हजार तो आ ही नहीं सकता।
आपने मेथड लगाया।
हाँ वहां से कैलकुलेशन तो बैठती है उसमें, लेकिन ठीक से नहीं बैठेगा। तो सी का कितना आएगा? सोलह हजार। कैलकुलेशन देख लेना, सोलह हजार। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तीन संख्याओं में प्रथम संख्या द्वितीय संख्या की दो गुनी है तथा द्वितीय संख्या तृतीय। एक छोटी सी गलती रही है यहां से, इस छोटी शब्द को हटाना है, ये गलत टाइपिंग हुई है थोड़ी सी। अब देखिए, तीन संख्याओं में प्रथम संख्या द्वितीय संख्या की दो गुनी तथा द्वितीय संख्या तृतीय संख्या की दो गुनी, तीनों संख्याओं का औसत 21 है, तो सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें। बताइए मुझे सबसे पहले उत्तर किसका आता है, ये चेक करता हूं। नो, नो, देखिए जल्दी से एक बार समझा देता हूं क्वेश्चन को। तीन संख्या में प्रथम संख्या द्वितीय संख्या की दो गुनी तथा द्वितीय तृतीय की दो गुनी है। मान लीजिए तीन संख्या है एबीसी, तीन संख्याएं एबीसी हमें दे रखी है और यहां से हमें कहा है तृतीय संख्या की दो गुनी दूसरी होनी चाहिए। तृतीय संख्या की दो गुनी, यदि ये दो है या फिर ये एक मान लो तो ये कितनी हो जाएगी, दो। तृतीय संख्या की दो गुनी होनी चाहिए। फिर क्या कहा, प्रथम संख्या द्वितीय की दो गुनी, तो ये कितनी होनी चाहिए, चार। योग कितना है टोटल, तिरसठ। संख्याओं का योग तिरसठ है और यहां से इनका योग कितना बना है, सात। सात बराबर तिरसठ तो एक बराबर नौ। और हमें क्या पूछा था, सबसे छोटी संख्या, तो सबसे छोटी कौन सी है, नौ। तो नौ इज द करेक्ट आंसर। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलो अब जो स्टूडेंट रिपीटेशन कर रहे हैं क्लास का, उनके लिए कल नेक्स्ट क्वेश्चन रखूंगा और उसके बाद में एक क्लास में जो आप क्वेश्चन पढ़ते हैं उनसे सबसे एक्स्ट्रा क्वेश्चन होंगे और वो क्वेश्चन होंगे सिर्फ 21, 22, 23 के ssc में पूछे हुए सारे क्वेश्चन। ठीक है, अभी तो मैं सिर्फ रिवीजन क्लास के तौर पे ले रहा हूं, उसमें सारे क्वेश्चन आपके अलग से होंगे। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।